कुछ जज्बात अजीब से, जिन्हें देखना चाहिए तुम्हें भी करीब से, पर उन्हें खुद से भी बयां करने से डरती हूँ मैं। अपनी उम्र से न जाने क्यों आजकल कम बात करती हूँ मैं।
आज हमारे साथ मौजूद हैं टेलीविज़न एवं फिल्म एक्ट्रेस, जिन्हें आपने सबसे पॉपुलर शो अंताक्षरी में तो देखा ही था, साथ ही उन्होंने तमाम मूवीज़ में भी अपने रोल को बखूबी से निभाया है। हम बात कर रहे हैं Pallavi Joshi की, जो आज लखनऊ में मौजूद हैं। पल्लवी जी, सबसे पहले तो लखनऊ में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
Thank you.
कैसा फील कर रही हैं मैं जहाँ नवाबों के शहर में पहुंचकर?
<laughs> अच्छा फील कर रही हूँ।
आप मैम एक अपनी फिल्म ला रही हैं, Short Film ला रही हैं, क्या बेस है मैम उसका और कब तक वो कह सकते हैं कि दर्शकों तक पहुंच जाएगी, कुछ उसके बारे में जानना चाहेंगे।
उसका ट्रेलर तो आज दिखा ही चुके हैं हम लोग। बहुत जल्द आ जाएगी, किसी OTT platform पे आएगी ये फिल्म। और औरतों के लिए ख़ास उनके टॉपिक पे बनाई है। और यहाँ आने की वजह यह है कि वुमेन एम्पावरमेंट का ये साल चल रहा है, तो उसमें बहुत ब्रांड फिट करेक्ट है उसका। तो हर औरत जिस समस्या से गुजरती है अधेड़ उम्र में जाके, एक मेनोपॉज की एक फ़ेज़ आती है जीवन में, तो उसके साथ वो कैसे औरत उसको हैंडल करती है, और सिर्फ वही नहीं, उसका परिवार उसका कैसे साथ दे सकता है उसमें, इस विषय पर ये Short Film बनी है।
हाँ, बड़ी बड़ी मूवीज़ में आपने काम किया है, जहाँ तक मुझे याद है मैंने भी उस मूवी को देखा था, काफ़ी छोटा था, तब से आपका फ़ैन भी हूँ, तहलका की बात करता हूँ। तब से लेके आज तक में मैम क्या बदलाव देखती हैं सिनेमा में, स्टोरी में और कई तरह की चीज़ों में मैम किस तरह का एक बदलाव देखती हैं? आपको भी काफ़ी समय हो चुका है मैम इंडस्ट्री में।
बदलाव तो काफ़ी आया है और अच्छा बदलाव आया है। मैंने जब करियर शुरू किया था 80 के दशक में, तो माफ़ कीजिएगा लेकिन बहुत घटिया फिल्में बनती थी उस वक्त पे। म्यूज़िक घटिया था, डायरेक्शन घटिया था, स्टोरी घटिया थी, कॉस्ट्यूम्स घटिया थे, मेकअप घटिया था, हर चीज़ मतलब कहीं ना कहीं हम ब्लैक एंड वाइट के सिनेमा से बाहर निकल रहे थे और ईस्टमैन कलर की हमें पूरी तरह से आदत नहीं पड़ी थी शायद, इसलिए वो मेकअप और कॉस्ट्यूम्स का इतना गंदा फेस रहा हो। लेकिन आज जब पलट के देखते हैं अपने आप को 80s की फिल्मों में, तो लगता है हे भगवान, क्या मैंने ये पहना था, क्या मैंने इस तरह से एक्टिंग की थी। लेकिन 90s के दशक में काफ़ी बदलाव आता हुआ दिखा सिनेमा में। और आज जब हमारी अगली जनरेशन जब फिल्में बना रही है, काम कर रही है, उसमें टेक्नीशियंस हैं, डिस्ट्रीब्यूटर्स हैं, स्टूडियोज़ में काम कर रही हैं, तो एक बहुत सकारात्मक बदलाव मुझे आता हुआ दिख रहा है।
शुक्रिया Pallavi Joshi ji R9 TV से बात करने के लिए और welcome to again Lucknow में। संदीप खेर, कैमरा पर्सन प्रियांश के साथ R9 TV Lucknow.